आप समझेश सक्तिमान न है और सक्तिमान ही गंगाधर है एड़ ही भारती जनता पाटी है भारती जनता पाटी ही एड़ है तो जो गजरात में सैक्स रैकेट है जो ड्रग एकरफ ख़ूलासा होता तो ये LOVE तो वही काम करते है बारतिया लोमिन को ननिक होपकालव प्रशंद् तो इसमें बुरा थोरो नहीं तो आया है यह वही बहुत है यह एसके लोग है जो 52 तक आपने कारियालियों उपर जंडा नहीं फराया तिरेंगों को अपने पेरों को ले रोंदा आज सदबुद्धी आई है इसलिए उनका स्वागत है इस बात का विरोध नहीं किया जाना चाहिए हर आदमी की अपनी अपनी सोच है मैं तो कहता हूँ आरेसेस के लोगों को अगर ये सदबुद्धी देश के आजादी की लाराई जिस समय चल रही थी उसी समय आई होती तो ये देश के साथ गदारी नहीं कर रहे होते गोरे अंग्रेजों के दलाल नहीं होते मुख्विर नहीं होते कम से कम आजादी के 75 साल में ये सदबुद्धी भाजपा को आई है इसके लिए भारती जंता पाटी को धन्यवाद कि अनके साथ खुषिया कौन मना कर रहा है आप अगर देश के लिए काम करेंगे हर अदमी करेगा हम तो बिरोध ही सिर्फ इस बात का करते हैं कि आप सिर्फ तिरंगा मत बाटिये तिरंगा फैराने की ही बात मत कीजिए तिरंगे के महत्व को समझे कि देश में तिरंगा ही नहीं चलेगा दूरंगा नहीं चलेगा यह जो भारती जंता पाटी का जंडा और नियती जो दूरंगे की है इसको आप छोड़ दीजिए तिरंगा जो रियल में तिरंगा का संदेश है उस संदेश को भी मोदी जी को भगवान सद्बुद्धी दे बिलकुल सबसे पहले मोदी जी को यह बताना चाहिए कि हमारा तिरंगा खादी के कपरे का बना होता है और उन्होंने खादी ग्रामो द्योग जो समितियां है उनको न देके चाइना को क्यों ओडर किया है तो तिरंगे का मा तो यहीं समझ में आ रहा है कि वो क्या आहमियत दे रहे हैं और उन्होंने तिरंगा के प्रती जो जूठा राष्टबाद परसुने की कोशिस की है वो पूरा भारत का आवाम एक एक आदमी भारत का कंकन में आदमी जानता है कि यह लोग जूठ और फरेवी लोग हैं और यह लोग सिर्फ और सिर्फ राजनितिक वाइदा के लिए इस तरीके का तिरंगे का महतु दे रहे हैं यह वही लोग हैं जो तिरंगे को अपने पैरो तले रौंदा था अपने कारियालेओं पर जंडा नहीं फाराया था तिरंगे का मान करते थे यह वही लोग हैं विपक्स के लोग आज खल इडी से बड़ा डर रहे हैं। जो नरायन राने जी पर कारवाई हो रही थी, अब भारती जनता पार्टी में वो मंत्री कैसे हैं। अब इडी चुप क्यूं हैं। इडी तो ऐसे ब्यभार कर रही है। इडी का नाम बदलकर भारती जनता पार्टी रख देना चाहिए। आप समझेए, जैसे आपने सक्तिमान सिरियल देखा होगा, गंगादर ही सक्तिमान है, अब सक्तिमान ही गंगादर है। इडी ही भारती जनता पार्टी है, भारती जनता पार्टी ही इडी है। तो उनको रासेवा में कैसे भेजा गया, आप बता दीजे, एक हम ही तो नहीं कहा रहे हैं, आप भी बताइए कि क्या बात है, क्यों नहीं चोकिदार चोड़ है कह सकते हैं। बुद्धी जीवियों की बुद्धी जीव खा गई है, तभी तो वो देश के परती नहीं सोच रहे हैं, वो सरकार की दलाली कर रहे हैं। इसलिए तो सवाल उठता है, सवाल जो उठता है, सुप्रीम कोट क्यों नहीं संग्यान लेती है हर बामले में। घर में खाने वाले लोगों को प्रिमांगाई का बोजपरा है, ऐसा पहला वार हुआ है, आजादी के 75 में साल में, कि महंगाई चरम पर है, दूद पर, दही पर, पनीर पर, अंतिन किरिया के शामानों पर भी GST लग गई है, यहां तक ही बच्चे जो किताब कॉपी पढ़ देखे भारती है, लोगतंत्र के चौथे अस्तंब कहे जाने वाले मीडिया के लोगों को दिमक जो है, खा गई है, चाट गई है, वो पहले के राजा महराजा जैसे भान रखते थे, ऐसे ही अब वो मीडिया का रोल हो गया है, कि सरकार के सामने कर रही है, एक बात बताईए भारत की मीडिया उस समय डिवेट क्यों नहीं करती है, जब आडानी के पोर्ट पर कंटेनर का कंटेनर हेरोईन पकरा जाता है, जब उसी गुजरात में बार बार हेरोईन की खेपें पकरी जाती है, उसी गुजरात में जहरीली सराप से कितने लोगों की मौते हुई है, उस पर डिबेट होता भाकपा के जिला अध्यक्ष पर कारवाई होती तो जो गुजरात में सेक्स रेकेट है जो ड्रेक्ष रेकेट है सब का खुला सा होता तो यह लोग तो वही काम करते हैं ची अभी आपने डिबेट चलाते हुए देखा है कि दुरुप सक्सेना का क्या हुआ ब्यासपी देवेंदर सिंग का क्या हुआ चर्चाई नहीं होता है जो भारती जंता पाटी का नेता हथियारों का सप्लायर निकला उस पर कोई डिबेट होता है जो कोकीन पामला गोश्वामी के साथ पकरी गई उसका क्या हुआ ये सब बात कौन बताएगा तो मीडिया के लोगों को क्या चाहिए अंबानी अडानी के कमपनी का बिग्यापन सरकारी बिग्यापन और सरकार ने पूरा का पूरा खजाना खोल रखा है बिग्यापन के लिए तो ये लोग बिग्यापन लेने के डर से सरकार कैसे सवाल नहीं पूछे सरकार से सवाल पूछना जो सासन में है सत्ता में है जिसके हाथ में पाबर है मीडिया के काम है तो मीडिया तो अब क्या बता हूं आपको मीडिया का अस्तर इतना गिर गया जितना जुंका नहीं गिरा बरेली के बजार में लेकिन आज कल बहुत है स्मिर्टी राजी ने समाल लेंगे एल इंवर्सिटी का सर्टिफिकेट तो आज तक नहीं दिखाई इनकी बेटी ने जो बाहर खोला वहां भी प्रोसे जा रहे है वो नहीं दिखाई लेकिन तो बहुत गर्जी है चोर मचाय सोर यही तो हो रहा है आप बताए ना क्या गरज रही है कभी स्मिर्टी राणी मंगाई के मुद्धे पर जैसे यह चूडियां लेके गुमा करती थी यह अज चोरियां क्या कम पर गही यੰश्विर्लदी राणी के पास यह चूडियां नहीं दिखा रहे है आप बताएं ना कंपर गही आज प्रधान पंतरी को क्यूं नहीं भेज रही हैं आज देश की अर्थमिवस्टा का क्या हाल है देश में मंदी है देश में बेरोजगारी है बुख मरी है आपका रहे तो आप गरजिये नहीं जाके वहाँ जहां से हमा मालिन सांसद हैं अभिताबचन देखे थे ने धर्मेंदर का किसके सामने नाचने के लिए नहीं बोला पानी में बच्चों को संक्रमन फैलने का डर है बीमार होने का डर है क्या वहां की जो प्रिंस्पल है सुजाता जी और प्लवी जी जो सहायक अध्यापिकां है क्या अपने बच्चों से ऐसे करवाएंगी उस पर कोई बात नहीं होती कि जो मतुरा किर्ष्ण की जन्बूमी अगर इसमिर्ती रानी के बच्चे को भी पानी में अगर गंदे पानी में कुदा दोगे कुछ जाएंगी आप बताओ ना देखे क्या है चले नाबे टांगन टेरा अचोर मचाए इनका जो काम है यह सिर्फ सवर मचाना जानते हैं पाप शारे पाप का एक ही केंद्र बिंदू है भारती जनता पाटी आप दुनिया के कोई भी कुकर्म कीजिए और भारती जनता पाटी जोएन कर लिजे आपके सारे कुकर्म माफ हो जाएंगे सब कुछ है उसके हाथ में जो मन चाहे वो कर ले खोड़ी गाउं का मामला आपको पता है खोड़ी गाउं में गरीबों के घर तोर दिये गए और अमीरों के जो फर्म है उसे कुछ जमीन को कोई पूछने वाला है मोदी जी कहते हैं जहां जोपड़ी वही मकान आपका अरे घर तोड़ा जा रहा है जहां पुछे खोड़ी गाउं में जाके क्यों नहीं पुछे दिली के जुगियों में कि जहां रात में जाके रिंगिया के पापा ही ही हांस दिली रिंगिया के पापा रात गुजारते थे जहां प्रधान मंतरी, हरदीप सिंग पूरी, विजय गोयाल, हरसबर्धन जी अपनी सभाओं में कहते थे कि गरीबों को मकान मिलेगा, इतने बरे-बरे केलेंडर माटा करते थे, आज उन गरीबों को क्यों उजारा गया, सावा लाकी अबादी खतम हो गई, 40 मंदिर तोर दि गया, एक गुर्धवारा को तोर दिया गया, किसी भाजपा के नेताओं के मुझा हलक से जबान तक नहीं निकली, का आप कह रहे हैं? पहिया बनाने का भी ओडर मिला है, जबकि भारत में रेल कार खाने हैं, भारत में निर्मित हो सकता है, इससे क्या होता है, कि रुपिया पर प्रेसर पड़ता है, हम से कम मोदी जी को तो समझना चाहिए, यह सलाह मानेंगे किसका, अच्छा कुमार का, किसका अन्पन खेर का यह किसका मानेंगे, तब यहती नरसिमाननन्द का और से पूछो जो और सास्री हैं, यह बेरत सास्रीों से पूछ हैं, हम बोले हैं कि आमर्च सास्री हैं, और सास्री तरह रुपर अधरशन है, उन्होंने क्या कहा था, कि योतबंती देश के लिए सबसे ब़ुता है